नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बुलेटिन में। रुक करेंगे तमाम खबरों की तरफ। छत्तीसगढ़ में नगरीय निकाय चुनाव के लिए उम्मीदवारों की घोषणा जारी है और बीजेपी ने बुधवार आधी रात के बाद भिलाई नगर निगम के लिए सत्तावन उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है और सत्तर सीटें वालों भिलाई नगर निगम के शेष तेरह वार्डों में नाम तय करने के लिए संभागीय चयन समिति गुरुवार को भी मंथन करेगी और नगरीय निकाय चुनाव की अधिसूचना 27 नवंबर से जारी है और नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाने के बाद प्रदेश के दोनों प्रमुख राजनीतिक दलों ने प्रत्याशियों पर मंथन शुरू किया है और बीजेपी ने नगर निगमों के लिए संभाग स्तर पर नगर पालिका और नगर पंचायत चुनाव के लिए जिला स्तर पर चयन समिति बनाई है और स्थानीय नेताओं को ही उसमें शामिल भी किया गया। और बीजेपी की संभागीय चुनाव समिति पिछले तीन दिनों से विभिन्न नामों पर मंथन कर रही और भिलाई नगर निगम के लिए मंगलवार को भी आधी रात के बाद बैठक चलती रही और बुधवार को भी आधी रात तक चर्चा के बाद केवल सत्तावन नामों पर सहमति बन पाई और शेष तेरह वार्डों में प्रत्याशियों के चयन के लिए गुरुवार को फिर बैठक होगी और उसके बाद नामों की दूसरी सूची जारी हो जाएगी। और वहीं बीजेपी के बाद कांग्रेस ने भी बुधवार आधी रात को भिलाई नगर निगम चुनाव के उम्मीदवारों के नाम घोषित कर दिए और इससे पहले कांग्रेस पार्टी बिरगांव और रिसाली नगर निगमों के उम्मीदवारों की सूची जारी कर चुकी है और अब नगर निगमों में केवल भिलाई चरोदा की सूची ही बाकी रह गई है और प्रत्याशियों के नाम तय करने के लिए कांग्रेस चुनाव समिति की तीन बैठकें हो चुकी है और रविवार को हुई पहली बैठक में पार्टी के आंतरिक सर्वे के नतीजों पर शुरुआती चर्चा हुई थी और मंगलवार दोपहर बाद से रात तक चली बैठक में अधिकतर वार्डों में प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए गए, लेकिन बिरगांव, रिसाली, भिलाई और भिलाई चरोदा नगर निगमों के कुछ वार्डों में विवाद की स्थिति बन रही थी और कांग्रेस ने मंगलवार रात केवल दो नगर पालिकाओं और पाँच नगर पंचायतों के नाम प्रत्याशी घोषित किए और बुधवार शाम को चुनाव समिति की तीसरी बैठक हुई और इसमें विवाद वाले वार्डों में हुए दोबारा सर्वे के नतीजों पर चर्चा हुई और देर रात बिरगांव और रिसाली नगर निगम के उम्मीदवार घोषित किए गए। और वहीं आधी रात के करीब भिलाई नगर निगम के सभी सत्तर वार्डों से उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी गई है और राज्य के पंद्रह शहरों में आम चुनाव हो रहे हैं और इसके लिए नामांकन की अंतिम तिथि तीन दिसंबर तय है और बीस दिसंबर को यहां मतदान भी होना है और तेईस दिसंबर को मतगणना के बाद विजेता की घोषणा हो जाएगी।
बारदाना संकट के बीच छत्तीसगढ़ सरकार ने किसानों को बड़ी राहत दी, जिसके चलते अब किसान अपने बारदाने में धान को बेच सकेंगे और इसके लिए राज्य सरकार प्रति बारदाने के लिए पच्चीस रुपए का किसानों को भुगतान भी करेगी। दरअसल पिछले एक महीने से राज्य में बारदाने की कमी को लेकर केंद्र सरकार से पत्राचार किया जा रहा था, लेकिन केंद्र की ओर से राज्य सरकार की मांग पर कोई जवाब नहीं मिला और सीएम भूपेश बघेल के निर्देश पर किसानों को अब पुराने बारदाने के एवज में पच्चीस रुपए का भुगतान करने का फैसला लिया गया और इस संबंध में खाद्य विभाग की तरफ से आदेश जारी करते हुए कहा गया कि समर्थन मूल्य पर धान खरीदी के लिए किसानों को अपने बारदाने में धान लाने की छूट राज्य शासन से मिली है और खुद के बारदाने में लाए गए धान की खरीदी के साथ किसानों को पुराने बारदाने की एवज में पूर्व में अट्ठारह रुपए का भुगतान किया जाना था और वहीं सीएम भूपेश बघेल के निर्देश के बाद सात रुपए बढ़ा दिए गए हैं। और साथ ही आपको बता दें कि इस साल राज्य में बाईस लाख तिहत्तर हजार दो सौ चौंतीस किसानों ने धान बेचने के लिए पंजीयन भी कराया है। किसान प्रति एकड़ चौदह क्विंटल अस्सी किलो धान बेच सकते हैं और ऐसे में अनुमान है कि इस साल एक सौ पाँच लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी होगी।